Hello student, welcome to study of commerce. तो जैसा कि मैं अपने चैनल पे Computerised Accounting सिस्टम की पूरी एक प्लेलिस्ट बनाई है मैंने, जिसमें मैं क्लास ट्वेल्थ के लिए और CUET के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी वीडियोस बना चुकी हूँ। अभी तक काफ़ी वीडियोस डाल चुकी हूँ, कई चैप्टर को मैंने एक्सप्लेन किया है और बहुत से MCQs भी आपको कराए हैं। तो आज इस वीडियो में हम कुछ और MCQs करने जा रहे हैं Computerised Accounting सिस्टम में। तो I hope आपको समझ में आएगा। तो वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करिएगा ताकि वो भी बेनिफिट उठा सकें, ठीक है। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और पीडीएफ के लिए आप मुझे इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, तो मैं पीडीएफ उस पर इसका शेयर कर दूंगी, ठीक है। और कई सारे पीडीएफ्स मैंने शेयर भी किए हैं पिछले वीडियोस के, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, the computerised accounting system refers to. तो Computerised Accounting सिस्टम क्या रेफर करता है? पहला ऑप्शन है printing of balance sheet and profit and loss accounts using computer. तो क्या सिर्फ बैलेंस शीट प्रिपेयर करना और profit and loss account prepare करना ही है Computerised Accounting का काम? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम एनालिसिस भी करते हैं, हम रिपोर्ट भी जनरेट करते हैं, हम इनवॉइस भी बनाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें करते हैं Computerised Accounting की मदद से, ठीक है। बी ऑप्शन कह रहा है कि Computerised Accounting सिस्टम एक ऐसा प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग है जिसमें process of accounting transaction through computer and produce records and reports. तो ये ऑप्शन थोड़ा सही लग रहा है कि ये एक अकाउंटिंग प्रोसेस है जिसमें हम ट्रांजैक्शंस को कंप्यूटर के थ्रू रिकॉर्ड करते हैं, उसको प्रोड्यूस करते हैं रिकॉर्ड को और रिपोर्ट जनरेट करते हैं। सी वाला ऑप्शन कह रहा है process of accounting related data and printing reports. तो ये केवल डेटा को प्रिंट करने के लिए नहीं होता, ये भी गलत है। और डी वाला ऑप्शन तो होगा नहीं, तो हमारा बी वाला ऑप्शन ज़्यादा सही लग रहा है कि Computerised Accounting सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसमें हम अपने अकाउंटिंग के ट्रांजैक्शन को प्रोसेस करते हैं कंप्यूटर की मदद से और रिकॉर्ड्स को प्रोड्यूस करते हैं, रिपोर्ट्स को जनरेट करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, या इससे पहले इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो Computerised Accounting सिस्टम रेफर करता है to the processing of accounting transactions. तो ये रेफर करता है कि हम अपने अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस को कंप्यूटर की मदद से प्रोसेस करते हैं एंड हार्डवेयर और software in order to produce accounting records and reports. तो जब हम कंप्यूटर से कोई चीज़ करते हैं तो बेसिकली हमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो हम अपने अकाउंटिंग के ट्रांजैक्शन को using a computer through the use of hardware and software in order to produce accounting records and reports, ठीक है। तो वही क्या कहलाता है, Computerised Accounting सिस्टम कहलाता है। इसके कंपोनेंट्स की बात करें तो इसके कंपोनेंट्स भी कई क्वेश्चन में पूछे गए हैं। तो इसमें इसके छः पांच कंपोनेंट्स होते हैं। पहला प्रोसीजर, दूसरा डेटा, तीसरा पीपल, चौथा हार्डवेयर, और पांचवा आपका सॉफ्टवेयर होता है। क्योंकि ये एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, इसमें डेटा भी होता है, एक यूजर होता है जिसे हम पीपल बोलते हैं, और हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। तो ये सारे आपके कंपोनेंट्स होते हैं Computerised Accounting सिस्टम के। ध्यान रखिएगा रिपोर्ट कंपोनेंट नहीं होता Computerised Accounting सिस्टम का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है the grouping of account means the classification of data from assets, liabilities and capital. तो क्या केवल एसेट्स, लायबिलिटीज और कैपिटल को ही हम ग्रुप ऑफ अकाउंट्स में कहते हैं? तो फिर एक्सपेंसेस कहाँ जाएंगे? तो ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। सी में कह रहा है assets, owners equity, revenue and expenses. अब इसमें कैपिटल को छोड़ दे रहा है, ये भी गलत हो जाएगा। बी वाला ऑप्शन ज़्यादा सही लग रहा है जिसमें हम एसेट्स को भी ग्रुप कर रहे हैं, कैपिटल को भी कर रहे हैं, लायबिलिटी भी है, रेवेन्यू और एक्सपेंसेस भी है, ठीक है। तो the grouping of account means the classification of data from assets, capital, liabilities, revenue and expenses, ठीक है। तो इसलिए बी वाला सही हो जाएगा। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The increase in the number of transaction changes the volume and size of the business. तो जितने ज़्यादा हमारे नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स होते हैं उसी हिसाब से हमारे बिजनेस का साइज होता है, ठीक है। अगर बड़ा बिजनेस है तो ज़्यादा नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन होंगे, छोटा बिजनेस है तो कम नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स होंगे। Therefore it becomes necessary to have proper classification of data. तो हमारे लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम एक प्रॉपर क्लासिफिकेशन करें डेटा का, क्योंकि हमारे नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स काफ़ी होते हैं, ठीक है। The basic classification of different accounts embodied in a transactions are restored through accounting equation. तो हम अकाउंटिंग इक्वेशन की मदद से डिफरेंट अकाउंट्स को जो है क्लासीफाई करते हैं, ठीक है। अब अकाउंटिंग इक्वेशन क्या कहता है? The modern accounting is based on double entry system. तो मैंने बताया ये आपको कि हमारे सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग दो तरह के होते हैं, एक आपका सिंगल एंट्री सिस्टम होता है, दूसरा आपका डबल एंट्री सिस्टम होता है। तो करंटली हम डबल एंट्री सिस्टम पे वर्क कर रहे हैं, जिसमें हम दोनों कॉन्सेप्ट यानी ड्यूअल एस्पेक्ट को रिकॉर्ड करते हैं किसी भी ट्रांजेक्शन को। तो which implies equality of assets and equities, यानी हम एसेट्स और लायबिलिटीज दोनों को साथ में लेके चलते हैं, ठीक है। तभी ये वाला फॉर्मूला भी बना है कि assets is equal to liabilities plus capital. चलिए, in the above equation the liabilities means claims on the firm by creditors and the capital means claims of owners. तो लायबिलिटी का मतलब इस इक्वेशन में क्या है कि वो क्रेडिटर्स जिनको हमें पैसे देने हैं और वो कैपिटल जो ओनर्स के लिए क्लेम की गई है, ठीक है। The claims of owners keep on changing due to success. तो सक्सेस, प्रॉफिट या लॉस पे चेंज होता है हमारी जो है ओनर की कैपिटल का क्लेम, ठीक है।
तो बेसिकली ये जो हमारा रूल है कि assets is equal to liability plus capital, तो कैपिटल में प्लस रेवेन्यू और माइनस एक्सपेंस भी आ जाता है। तो इसीलिए इसी के बेस पे हम अपने ग्रुपिंग ऑफ अकाउंट्स को क्लासीफाई करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है codification of accounts required for the purpose of. तो ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है कि कोडिफिकेशन ऑफ अकाउंट क्या जो हम बनाते हैं उसका क्या पर्पस होता है। तो बेसिकली हम हायरार्किकल रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं ग्रुप्स और कंपोनेंट्स के बीच में, इसीलिए हमें कोडिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स, अकाउंट्स को कुछ कोड देते हैं, ठीक है। तो कोड भी आपके कई तरह के होते हैं, ये प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि सीक्वेंशियल कोड होते हैं, निमोनिक्स कोड होते हैं, कई कोड्स हैं, मैंने आपको विद एग्जाम्पल समझाया है। तो कोडिंग ऑफ अकाउंट्स किस लिए किया जाता है? तो according to the concise Oxford dictionary the term code means a system of letter और figure with arbitrary meaning for brevity and for machine processing of information. तो बेसिकली कोड क्या है? कोड एक आइडेंटिफिकेशन मार्क होते हैं। इसको याद रखिएगा कि बेसिकली कोड क्या होते हैं, एक आइडेंटिफिकेशन मार्क होते हैं जिनके थ्रू हम किसी भी चीज को आइडेंटिफाई कर पाते हैं। There is a hierarchical relationship between the groups and its components. तो ग्रुप्स और कंपोनेंट्स के बीच में एक हायरार्किकल रिलेशनशिप होता है जो कि कोड के थ्रू हम बनाते हैं। In order to maintain In order to maintain the hierarchical relationship between a group and its subgroup, proper codification is required to ensure neatness of classification. तो अगर हमें इनके बीच में रिलेशनशिप मेंटेन करना है तो हमें प्रॉपर कोडिंग, कोडिंग करनी होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि what is the activity sequence of the basic information processing model. तो क्या एक्टिविटी सीक्वेंस होगा हमारे बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल का, ठीक है। तो डेटा को ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर प्रोसेस करेंगे, फिर कलेक्ट करेंगे। तो ये तो बिल्कुल गल, गलत कह रहा है, पहले डेटा को कलेक्ट करेंगे ना तभी तो ऑर्गेनाइज करेंगे, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। बी में कह रहा है डेटा को कलेक्ट करेंगे, फिर ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर प्रोसेस करेंगे और फिर जो रिजल्ट निकल के आएगा उसको कम, कम, कम्युनिकेट करेंगे या इंटरप्रेट करेंगे। तो बी वाला ऑप्शन तो सही लग रहा है। सी में कह रहा है डेटा को प्रोसेस करेंगे, ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर कलेक्ट करेंगे। तो कलेक्ट तो सबसे पहले होगा ना, तो सी भी गलत हो जाएगा। डी में भी कलेक्ट हमारा बीच में आ जा रहा है, जबकि कलेक्ट कहाँ पे आना चाहिए, पहले आना चाहिए, क्योंकि सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने डेटा को कलेक्ट करते हैं, उसके बाद हम अपने डेटा को ऑर्गेनाइज करते हैं, फिर उसका प्रोसेस होता है और फिर जो रिजल्ट निकल के आता है उसको हम कम्युनिकेट करते हैं। जो इन्फॉर्मेशन निकल के आती है पूरे प्रोसेस के, उसको हम लोगों को कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। तो इसलिए यही हमारा करेक्ट सीक्वेंस होगा। चलिए तो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल क्या है? The information processing model is a framework used by cognitive psychologist to explain and describe mental process. तो ये एक कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने एक्सप्लेन किया है इस फ्रेमवर्क को। The model links at the thinking process to how computer works. तो मॉडल एक लिंक बनाता है थिंकिंग प्रोसेस का कि कंप्यूटर हमारा कैसे काम करता है। पहले हमें अपने डेटा को फीड करना होता है, फिर वो ऑर्गेनाइज करेगा, फिर कलर कम्युनिकेट करेगा, यही सारी चीज़ें होती हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? The brain like a computer is thought to operate in a predetermined order. Receive input, तो कंप्यूटर क्या करता है, पहले इनपुट रिसीव करेगा, फिर प्रोसेस करेगा और फिर आउटपुट हमें प्रोवाइड करेगा। ठीक है, तो ये बेसिकली एक सीक्वेंस होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। An accounting information system process the financial transaction and events based on. तो हमारा जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है, मैंने आपको बताया है, एक आपका एआईएस होता है, दूसरा आपका एमआईएस होता है। एआईएस मतलब हो गया अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम, एमआईएस मतलब हो गया मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है उसका मेन मोटिव क्या होता है, वो हमारे फाइनेंस को मेंटेन करता है। ठीक है, फाइनेंशियल चीज़ों पे उसका मेन मोटिव होता है कि कैसे फाइ-, मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना है, कैसे प्रॉफिट लॉस निकालना है, ये सारी चीज़ें अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम में होती है। लेकिन जो मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है वो नॉन फाइनेंशियल होता है, उसका मेन मोटिव डिसीजन मेकिंग पे होता है। ठीक है, तो कह रहा है an accounting information system processes the financial transaction and events based on governing principle. यहाँ पे गवर्निंग प्रिंसिपल कोई है ही नहीं, ना ही कोई मैनेजमेंट प्रिंसिपल है, बल्कि किस पे बेस्ड होता है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। तो जी ए ए पी जिसको हम गैप भी बोलते हैं, उसी पे हमारा अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम बेस्ड होता है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि भले हम कंप्यूटर पे अकाउंटिंग कर रहे हैं, लेकिन जो अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स, जो रूल्स रेगुलेशंस हमने पढ़े हुए हैं, हमें उनको फॉलो करके ही अकाउंटिंग करना है। ठीक है, अगर डेबिट, जो चीज़ डेबिट होती है वो डेबिट ही होगी, जो चीज़ क्रेडिट होती है वो क्रेडिट ही होगी, चाहे हम कंप्यूटर पे ही अकाउंटिंग क्यों ना कर रहे हो, हमें मनी के टर्म्स में ही ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना होगा। मतलब जो भी प्रिंसिपल्स या कन्वेंशंस बनी हुई हैं उनको फॉलो करते हुए ही हम कंप्यूटर पे भी अकाउंटिंग करते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। चलिए, तो computerised accounting system is an accounting information system. तो ये एक तरह का अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है हमारा computerised accounting system that process the financial transaction and events as per the generally accepted accounting principles, जो कि हमारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को प्रोसेस करता है As per generally accepted accounting principle, जो कि हमारे गैप्स हैं to produce reports as per user requirement. Every accounting system manual और कंप्यूटराइज हैज टू एस्पेक्ट्स। तो हमारे चाहे जो अकाउंटिंग सिस्टम हो, चाहे मैनुअल हो, चाहे कंप्यूटराइज्ड हो, सबके दो एस्पेक्ट होते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Where are amounts owed by customers for credit purchases found. तो कस्टमर के द्वारा ओन्ड किया गया है अमाउंट क्रेडिट परचेजेस पे, तो उसको कहाँ पे दिखाएंगे? अकाउंट रिसीवेबल में दिखाएंगे? नहीं, क्योंकि रिसीव नहीं किया है, हमें पे करना है। जनरल लेजर में भी नहीं होगा, सेल्स में भी नहीं होगा, ये आपका होगा अकाउंट्स रिसीवेबल सब्सिडरी लेजर में। ठीक है, क्योंकि अभी पे किया नहीं है, पे करना है। तो purchase and accounts receivable subsystem ऐसा सबसिस्टम है जो कि डील करता है purchase and payment to creditor. It provides for ordering of goods, sorting of purchase expenses and payment to the creditors. तो ये सारी चीजें जितने भी हम क्रेडिट परचेजेस कर रहे हैं या जितने भी क्रेडिटर्स हैं उनके पेमेंट सब हमारे purchase and accounts receivable subsystem में आ जाते हैं। ठीक है, It also generates periodic reports about the performance of supplier, payment schedule and position of the creditors. तो सारी चीजें इसमें आ जाती है। Amounts owed by customers for credit purchase found in account receivable subsidiary ledger maintained under this subsystem. तो इसी सबसिस्टम के अंदर अकाउंट्स रिसीवेबल सब्सिडरी लेजर हमारा मेंटेन किया जाता है, जिसमें जो भी कस्टमर्स हैं उनके क्रेडिट परचेज के अमाउंट्स ओड होते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Security features of computerised accounting software include. तो हमने पढ़ा है तीन तरह के Computerised Accounting सॉफ्टवेयर के सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं। देखिए अब ये जो MCQs मैं आपको करा रही हूँ, इसको समझने के लिए आपको वो पूरी प्लेलिस्ट देखनी होगी जो कि Computerised Accounting सिस्टम की है मेरे चैनल पे। उसमें मैंने डिटेल में हर एक चैप्टर को एक्सप्लेन किया है। उसके बाद ही आप ये MCQs देखेंगे तो आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा, आपको समझ में आएगा, अदरवाइज आप कंफ्यूजन में रहेंगे। ठीक है, तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया है कि Computerised Accounting सॉफ्टवेयर के तीन सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं। एक आपका पासवर्ड सिक्योरिटी होता है, दूसरा आपका डेटा ऑडिट की सिक्योरिटी होती है, तीसरा आपका डेटा वॉल्ट की सिक्योरिटी होती है। तो इसीलिए यहाँ पे हमारा answer all of the above हो जाएगा, क्योंकि यही तीनों सिक्योरिटी फीचर्स हैं Computerised Accounting सॉफ्टवेयर के। ठीक है, चलिए अगला डिटेल देख लेते हैं। इसमें भी मैंने डिटेल रखा हुआ है। तो security features of computerised accounting system software is every accounting software ensures, जितने भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर हो, फिर चाहे वो आपका टैली हो या कोई और हो, सब में डेटा सिक्योरिटी होगी, सेफ्टी होगी और कॉन्फिडेंशियलिटी होगी। Therefore every software provides the following. सभी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको ये तीन सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा, एक पासवर्ड सिक्योरिटी, दूसरा डेटा ऑडिट की और तीसरा डेटा वॉल्ट की। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
What is not an advantages of computerised accounting system? तो कौन सा इसमें एडवांटेजेस नहीं है Computerized Accounting सिस्टम की? तो Computerized Accounting सिस्टम की हाई स्पीड होती है, बिल्कुल सही बात, ये एडवांटेजेस है, तो ये आंसर नहीं होगा। दूसरा है हाई रिलायबिलिटी होती है, ये भी सही बात है, ये भी एडवांटेजेस है, ठीक है। तीसरा है रिड्यूस्ड ट्रेनिंग कॉस्ट, ये जो रिड्यूस्ड ट्रेनिंग कॉस्ट है ये आपकी एडवांटेजेस नहीं है, ठीक है, बल्कि ये डिसएडवांटेजेस है कि हाई ट्रेनिंग कॉस्ट लग जाती है, तो इसलिए ये वाला ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का सी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। सीक्वेंस क्वेश्चन की नंबरिंग पे मत ध्यान दीजिएगा, नंबरिंग आगे पीछे है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा क्वेश्चन एक्सेल से है। Which of the following format you can decide to apply or not in auto format dialog box? तो इसमें से कौन सा फॉर्मेट है जिसको आप ऑटो फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स में आ, दिखाते हैं, ठीक है। तो एक आपका नंबर फॉर्मेट, दूसरा है बॉर्डर फॉर्मेट, तीसरा है फॉन्ट फॉर्मेट। तो ये तीनों फॉर्मेट है जिससे हम ऑटो फॉर्मेट डायलॉग बॉक्स में फॉर्मेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Auto format option in Excel is a unique way of formatting data quickly. तो ये एक यूनिक तरीका होता है, अलग तरीका होता है जिससे हम अपने डेटा को फॉर्मेटिंग कर लेते हैं quickly. The first step is we need to select the entire data. तो पहला स्टेप फॉर्मेटिंग करने के लिए क्या होता है कि हमें अपने डेटा को पूरा सेलेक्ट करना होता है कंट्रोल ए प्रेस करके। We need to format and then the second step we need to click on auto format. तो फॉर्मेट करके फिर हम ऑटो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे from the Q A T. And third step we need to choose the format from different options. तो ऑटो फॉर्मेट का ये डायलॉग बॉक्स होता है, ठीक है। इसी तरह हम अपने डेटा को फॉर्मेट करते हैं। तो फॉर्मेट में कितनी तरह के होते हैं, हम नंबर से फॉर्मेट कर सकते हैं, बॉर्डर से कर सकते हैं, फॉन्ट से कर सकते हैं, पैटर्न से कर सकते हैं, अलाइनमेंट से कर सकते हैं, वेट और हाइट से कर सकते हैं। तो इतने ऑप्शंस होते हैं। तो ये नंबर, बॉर्डर, फॉन्ट ये तीनों तरह से होता है, इसलिए ये वाला आंसर सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है how can you remove borders applied in cells. तो हम अपने बॉर्डर्स को कैसे रिमूव कर सकते हैं, जो अगर हमने सेल्स में बॉर्डर लगाया है तो उसको कैसे हटा सकते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है चूज नन और border tab of format cell. तो हम बॉर्डर टैब में जा करके नन चूज कर लेंगे तो बॉर्डर हट जाएगा। दूसरा ऑप्शन है open the list on order tool in format cell tool bar then choose first tool none, ठीक है। तो इसमें भी करके हम अपने बॉर्डर को हटा सकते हैं, तो इसलिए सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि दोनों ही तरीके से हम बॉर्डर को अपने सेल से हटा सकते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी है।
On the home tab in the font group click the arrow next to border button and then click no border button. ठीक है, तो ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन क्या है कि फिर से होम पे गए, बॉर्डर एरो पे गए, इरेज बॉर्डर पे गए and then select the cells with the border you want to erase, तो बॉर्डर इरेज हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। How can activate a cell by, तो हम सेल को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है प्रेसिंग द टैब की, दूसरा ऑप्शन है क्लिकिंग द सेल, तीसरा ऑप्शन है प्रेसिंग एन एरो की। तो ये तीनों ही ऑप्शन सही है, इसलिए ऑल ऑफ द अबव हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए, तो a cell can be ready to activate by any of the method pressing the tab key और क्लिकिंग द सेल और प्रेसिंग एन एरो की। तो इन तीनों ही मेथड से हम अपनी सेल को एक्टिवेट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। You can set page border in Excel from, तो एक्सेल में पेज बॉर्डर कैसे सेट कर सकते हैं? From border tab in format cell dialog box, from border tool in formatting tool bar, from line style tool in drawing tool bar. You can not set page border in Excel. तो सीधी सी बात है, हम एक्सेल में पेज बॉर्डर नहीं लगा सकते। पेज बॉर्डर कहाँ पे लगता है? एम एस वर्ड में लगता है, तो हम वर्ड में लगा सकते हैं, लेकिन एक्सेल में हम पेज बॉर्डर नहीं लगा सकते। ठीक है, तो इसलिए डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए एक्सप्लेनेशन में भी दिया हुआ है, there is no option to set page border in Excel. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में कह रहा है how do you insert a row. तो रो इंसर्ट करने के लिए क्या करना होता है, हमें राइट क्लिक करना होता है माउस पे, the row heading where you want to insert the new row and select insert from the shortcut menu. फिर हम इंसर्ट कर लेते हैं रो को, और फिर रो को आप राइट लेफ्ट जहाँ इंसर्ट करना चाहें वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो इसलिए ए वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, तो आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो सोल्यूशन भी दिया हुआ है, right click the row heading where you want to insert the new row and select insert from the shortcut menu in Excel. ये ठीक है, और अगर 2007 है तो हायर वर्जन में होम पे जाएंगे, इंसर्ट पे जाएंगे और इंसर्ट शीट रोज पे जाएंगे। ठीक है, तो ये दोनों ही ऑप्शन है अलग-अलग वर्जन के लिए। तो आज के टोटल इतने क्वेश्चन थे आपके लिए। आई होप आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करिएगा, और इसकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे कमेंट कर दीजिएगा तो मैं आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगी। चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे के और वीडियोस ऐसे ही देखने के लिए। Thanks for watching.